So good evening to each and every one of you. कैसे हैं आप सभी लोग? बहुत बहुत स्वागत है आप सब लोगों का आज के इस अमेजिंग से सेशन में। हम कर रहे हैं revisionary series on taxation for CA intermediate May 24 और आज इसका फोर्थ लेक्चर है। आज हम लोग पूरा का पूरा income from house property revise कर लेंगे। जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पर नए हैं, ये आप लोग शेड्यूल यहाँ पर देख सकते हो। हम लोगों ने फर्स्ट फरवरी से स्टार्ट किया था। This is a tentative schedule for income tax and this is a tentative schedule for GST revision classes as well. जो भी मैं यहां पर नोट्स यूज करूंगा उन नोट्स का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और जो भी मैं आपको यहां पर क्वेश्चंस बताऊंगा उन वो क्वेश्चंस आपको इन बुक्स में मिल जाएंगे। These are the two books, income tax और जीएसटी की, और इन बुक्स को परचेस करने का लिंक भी मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो you can check it out as well, right. चलो सर शुरू करते हैं अपना discussion on income from house property. ठीक है, तो देखो income from house property के अंदर जो सबसे पहले हमारा चार्जिंग सेक्शन आता है वो ये कहता है कि अगर आपके पास कोई एक हाउस प्रॉपर्टी है और आपको उससे रेंटल इनकम आ रही है तो वो टैक्सेबल होगी under the head income from house property. तो इसमें दो कंडीशंस होती हैं। सबसे पहली बात, there should be house property. House property का मतलब होता है building and land appurtenant thereto, right. तो बिल्डिंग के आसपास वाली जो जमीन होती है जो कि बेसिकली बिल्डिंग का प्रेमिसेस होता है वो भी हाउस प्रॉपर्टी का ही हिस्सा माना जाता है। और दूसरी चीज, you must be the owner of that house property. ठीक है, you should be the owner of the house property. आप उस हाउस प्रॉपर्टी के मालिक होने चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने उस हाउस प्रॉपर्टी को खुद किराए पर लेकर कहीं पर किराए पर दिया है और उससे आप इनकम कमा रहे हो। अगर ऐसा होता है तो वो जो इनकम आप कमाते हो वो इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में चार्जेबल होती है। ठीक है, तो अगर मेरे पास कोई हाउस प्रॉपर्टी है जो मैंने खुद किराए पर ली हुई है और उसको मैं किराए पर देकर पैसा कमा रहा हूं तो इससे जो भी पैसा आएगा वो इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में टैक्सेबल होगा। और अगर मेरे पास खुद की कोई हाउस प्रॉपर्टी है और उसको किराए पर देकर मैं पैसा कमा रहा हूं तो उससे जो किराया आएगा वो income from house property head में टैक्सेबल होगा। हाउस प्रॉपर्टीज दो तरह की हो सकती हैं, एक आती है, एक होती है आपकी let out प्रॉपर्टी, फिर एक होती है self occupied property. Let out property वाली जो भी प्रॉपर्टीज होती हैं वो तो हमेशा ही टैक्सेबल होती हैं। self-occupied properties में हम लोग देखते हैं कि क्या आप उसको अपने रेजिडेंस के लिए यूज कर रहे हो या आप उसको अपने बिजनेस के लिए यूज कर रहे हो। अगर आप उसको अपने बिजनेस के लिए यूज कर रहे हो तो हम लोग इसको हाउस प्रॉपर्टी हेड में इग्नोर कर देते हैं, क्योंकि फिर उसमें क्या हो जाता है, अगर आप एक हाउस प्रॉपर्टी को बिजनेस की तरह यूज कर रहे हो, जैसे आपकी कोई, आपके पास कोई एक बिल्डिंग है और उसी में आपने अपना बिजनेस एंड प्रोफेशन सेटअप कर रखा है, तो बिजनेस की बैलेंस शीट में वो एसेट के तौर पर दिखाई देगी और उस पर आपका डेप्रिसिएशन वगैरह मिलता रहेगा। ठीक है, और अगर आप ये हाउस प्रॉपर्टी अपने घर के लिए यूज कर रहे हो, अपने रेजिडेंस के लिए यूज कर रहे हो, तो देखो दो हाउस प्रॉपर्टीज तक एग्जेम्प्ट हो जाता है, लेकिन दो के ऊपर अगर आपके पास हाउस प्रॉपर्टीज हैं तो दो हाउस प्रॉपर्टीज पे एग्जेम्प्ट हो जाएगा और जितनी भी बची हुई हाउस प्रॉपर्टीज होंगी उनको मान लिया जाएगा कि वो आपने किराए पर दी हुई है, वो let out मान लिया जाएगा, डीम्ड let out करके उसकी इनकम कैलकुलेट की जाएगी और आपको उस पर टैक्स देना होगा। इससे रिलेटेड अभी और डिटेल में हम लोग आगे आगे चलकर बात करेंगे। हाउस प्रॉपर्टी का कंप्यूटेशन कैसे होता है तो उसके लिए आप लोग यहां पर देख सकते हो। तो बेसिकली ग्रॉस एनुअल वैल्यू निकाली जाती है। जो ग्रॉस एनुअल वैल्यू बेसिकली होता क्या है, जो आपके साल भर की रेंटल इनकम होती है वही आपकी ग्रॉस एनुअल वैल्यू होती है। उसमें से म्यूनिसिपल टैक्सेस अगर आप कुछ पे करते हो तो उसको माइनस किया जाता है और फिर आपके पास आती है नेट एनुअल वैल्यू। फिर आपके पास आती है net annual value. Net annual value में से दो deductions किए जाते हैं सेक्शन 24 के।
ट्वेंटी फोर ए में होता है thirty percent of the net annual value और थर्टी फोर बी में हो जाता है आपका इंटरेस्ट ऑन लोन। ठीक है, अब यहां पर ग्रॉस एनुअल वैल्यू का मैंने क्या बताया कि जितना भी पैसा आप कमा रहे हो, जितना भी आपका जो एक्चुअल रेंट है वही आपकी ग्रॉस एनुअल वैल्यू होती है, राइट। लेकिन यहां पर लोगों ने कुछ ना कुछ शैतानी करनी शुरू की थी, बदमाशी करनी शुरू की थी, तो सरकार को ग्रॉस एनुअल वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए फॉर्मूला बनाना पड़ा। वो फॉर्मूला क्या है? आप किसी भी हाउस प्रॉपर्टी की पहले म्यूनिसिपल वैल्यू लोगे और फिर उसको उसके फेयर रेंट से कंपेयर करोगे। म्यूनिसिपल वैल्यू क्या होती है? जो भी इस हाउस प्रॉपर्टी की वैल्यू म्यूनिसिपैलिटी के रिकॉर्ड्स में होगी उसको म्यूनिसिपल वैल्यू बोलते हैं। फेयर रेंट क्या होता है? सेम लोकेलिटी में, उसी लोकेलिटी में सिमिलर प्रॉपर्टीज का जो भी रेंट चल रहा होगा उसको फेयर रेंट बोला जाता है। इन दोनों में से जो भी हायर आएगा आप उसको यहां पर लोगे और उसके बाद आप उसको कंपेयर करोगे स्टैंडर्ड रेंट से। स्टैंडर्ड रेंट क्या होता है? जो भी रेंट कंट्रोल एक्ट के हिसाब से फिक्स किया जाता है उसको स्टैंडर्ड रेंट बोलते हैं। इन दोनों में से जो भी लोअर आएगा, इन दोनों में से जो भी लोअर आएगा उसको बोला जाता है एक्सपेक्टेड रेंट। उसको क्या बोला जाता है? उसको बोला जाता है एक्सपेक्टेड रेंट। और उसके बाद फिर आप उसको कंपेयर करते हो with the actual rent received या रिसीवेबल। ठीक है, और एक्चुअल रेंट रिसीव्ड या रिसीवेबल और एक्सपेक्टेड रेंट में से, मतलब इसमें से और इसमें से जो भी ज्यादा होता है वही आपकी ग्रॉस एनुअल वैल्यू मान ली जाती है। ठीक है, अब एक्चुअल रेंट रिसीव्ड रिसीवेबल निकालने के लिए एक नोट है। वो नोट क्या है कि आपको यहां पर देखना होता है रेंट रिसीव्ड, इसमें आपको ऐड करना होता है रेंट रिसीवेबल और इसमें से आप माइनस करते हो अनरियलाइज्ड रेंट। ठीक है, इसमें से आप अनरियलाइज्ड रेंट को माइनस कर देते हो। तो rent received plus rent receivable, मैं एक एग्जांपल के एग्जांपल लेकर इसको समझाता हूं। मान लो मैंने कोई अपना मकान किराए पर दिया था, पूरा मैंने बारह महीने के लिए मकान को किराए पर दिया। ठीक है, मान लो बारह महीने के लिए मैंने किराए पर दिया और किराया था लेट्स से थर्टी थाउजेंड रुपीज। ठीक है, अब बारह महीने के लिए मैंने किराए पर दिया था, मुझे मकान का जो भी वो किराएदार था उसने मेरे को सिर्फ टेन मंथ्स का रेंट दिया, उसने मेरे को सिर्फ टेन मंथ्स का रेंट दिया, तो मुझे रेंट रिसीव कितना हुआ? मुझे रेंट रिसीव हुआ थ्री लाख रुपीज। ठीक है, मुझे रेंट रिसीव कितना हुआ? मुझे रेंट रिसीव हो गया थ्री लाख रुपीस। उसने मुझे टेन मंथ्स का रेंट दिया, लेकिन दो मंथ्स का रेंट अभी मिलना बाकी है। ठीक है, तो मैं करूंगा थर्टी थाउजेंड इंटू टू यानी सिक्सटी थाउजेंड रुपीस का रेंट मुझे मिलना बाकी है। ठीक है, तो थ्री लाख रुपीस का रेंट मुझे मिल गया और थर्टी सिक्सटी थाउजेंड रुपीस का रेंट मुझे मिलना बाकी है। तो मेरा टोटल कितना आया? मेरा टोटल आया थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड रुपीस। मान लो उसने मेरे को सिर्फ एक ही महीने का किराया दिया और दूसरे महीने का किराया वो दिए बिना भाग गया। ठीक है, तो उसने मेरे को ये दो महीने का किराया बाकी था, उसमें इसमें से उसने मेरे को एक ही महीने का किराया दिया और एक महीने का किराया दिए बिना वो भाग गया। तो फिर क्या हुआ? अनरियलाइज्ड रेंट हो गया एक महीने का, अनरियलाइज्ड रेंट हो गया एक महीने का। तो उसको मैं यहां से माइनस करूंगा, थर्टी थाउजेंड इंटू वन में कर दूंगा, थर्टी थाउजेंड को यहां से माइनस कर दूंगा और जो मेरा एक्चुअल रेंट आएगा वो थ्री लाख थर्टी थाउजेंड रुपीज का आ जाएगा।
ठीक है, अब आप लोग देख सकते हो अनरियलाइज्ड रेंट को यहां पर मैंने माइनस किया है। अनरियलाइज्ड रेंट को यहां पर माइनस करने की परमिशन हम लोगों को तभी मिलेगी अगर रूल 4 की चार कंडीशन सेटिस्फाइड होंगी। रूल 4 की पहली कंडीशन है कि टेनेंसी शुड बी बोनाफाइड, जो भी आपका टेनेंट है वो अपनी मर्जी से आपके घर में रह रहा था। कंडीशन नंबर 2 है कि tenant should have vacated the house property, tenant आपकी हाउस प्रॉपर्टी छोड़कर जा चुका होना चाहिए। तीसरी कंडीशन है कि टेनेंट आप ही की किसी दूसरी प्रॉपर्टी को ऑक्यूपाई नहीं कर रहा है। और चौथी कंडीशन है कि आपने जितनी भी, जितने भी रीजनेबल स्टेप्स हो सकते थे उससे रेंट को रिकवर करने के लिए आपने वो सारे रीजनेबल स्टेप्स ले लिए हैं। अगर ये चारों कंडीशंस फुलफिल्ड है रूल 4 की, तब तो आपको अनरियलाइज्ड रेंट का रिडक्शन मिलेगा, अदरवाइज आपको अनरियलाइज्ड रेंट का यहां पर डिडक्शन नहीं मिलेगा। मेरी एडवाइस आप लोगों से क्या रहती है? मेरी एडवाइस आप लोगों से हमेशा ये रहती है कि you should always make this format. आपको ये वाला फॉर्मेट हमेशा बनाकर रखना चाहिए, क्योंकि क्वेश्चन में कई बार ऐसे क्वेश्चंस आ जाते हैं, कई बार ऐसी इंफॉर्मेशन दी हुई रहती है जो आप लोग मेंटली कैलकुलेट करने की कोशिश करते हो और वहां पर गलती हो जाती है। ठीक है, तो हमेशा 2-3 मिनट और लगेंगे, लेकिन ये वाला फॉर्मेट अगर आप लोग बना लोगे ना तो एग्जाम में आपके आंसर की एक्यूरेसी एकदम एनहांस हो जाएगी। ठीक है, तो रेंट रिसीव्ड से आप लोग स्टार्ट करोगे। 3 लाख रुपए आपने रेंट रिसीव्ड जितने महीने का मिल गया, जितने महीने का नहीं मिला तो उतने को आप पहले रेंट रिसीवेबल लिखोगे। कई सारे लोग क्या करते हैं कि सपोज 10 महीने का मिल गया, आपको पता है क्वेश्चन में भी दिया हुआ है कि 2 महीने का ही अनरियलाइज्ड है, मान लो क्वेश्चन में दिया है कि 2 महीने का अनरियलाइज्ड है, तो कई सारे लोगों से गलती क्या हो जाती है कि यहां पर तो आप लोग 3 लाख रुपए लिख देते हो और इसी में से आप 60,000 रुपीज जो 2 महीने का अनरियलाइज्ड है उसको माइनस कर देते हो। ठीक है, तो ये अवॉइड करने के लिए आपको पहले रेंट रिसीवेबल भी लिखना चाहिए, नहीं तो ये मिस हो सकता है। ये मिस हो सकता है कि अनरियलाइज्ड रेंट का तो डिडक्शन मिलता है, तो जितना रिसीव हो गया उसी में से मान लो अनरियलाइज्ड रेंट माइनस कर दिया, तो यहां पर ये गलती हो सकती है। ठीक है, तो always first write the rent received, then write the rent receivable and then subtract the unrealised rent. ठीक है, इससे आपका एक्चुअल रेंट रिसीव्ड या रिसीवेबल आ जाता है। फिर दूसरी चीज जो यहां पर ग्रॉस एनुअल वैल्यू से म्यूनिसिपल टैक्सेस माइनस होते हैं, तो म्यूनिसिपल टैक्सेस आपके तभी माइनस होंगे जब आप एक्चुअली उनको पे करोगे। ये ड्यू बेसिस पर इसका रिडक्शन नहीं मिलता है। म्यूनिसिपल टैक्सेस का रिडक्शन सिर्फ और सिर्फ पेड बेसिस पर मिलता है, कैश बेसिस पर मिलता है। अगर आपने इसको पे किया है तो आपको इसका रिडक्शन मिलेगा, अदरवाइज डिडक्शन नहीं मिलेगा। मान लो प्रीवियस ईयर 22-23 में आपने म्यूनिसिपल टैक्सेस को पे नहीं किया तो 22-23 का आपको रिडक्शन नहीं मिलेगा, लेकिन अगर वही 22-23 वाला जो म्यूनिसिपल टैक्सेस है वो आपने 23-24 में पे कर दिया तो इस साल 23-24 में आपको उसका रिडक्शन मिल जाएगा। ठीक है, इस साल 23-24 में आपको उसका रिडक्शन मिल जाएगा। फटाफट से आप लोग वीडियो को लाइक कर दो और फिर हम लोग चलते हैं आगे। बात करते हैं अब इंटरेस्ट ऑन लोन के बारे में। ठीक है, लोन आप ले सकते हो हाउस प्रॉपर्टी के परचेज, कंस्ट्रक्शन, रिपेयर या रेनोवेशन के लिए, राइट। आप कहीं से भी ले सकते हो, सोर्स ऑफ लोन आप कहीं से भी ले सकते हो। ठीक है, इंटरेस्ट का रिडक्शन आपको किस बेसिस पर मिलेगा, तो यहां पर ड्यू बेसिस पर आपको इंटरेस्ट का रिडक्शन मिलता है। ठीक है, 24B में यहां पर ये जो आपका इंटरेस्ट ऑन लोन है इसके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। तो इंटरेस्ट ऑन लोन का रिडक्शन आपको मिलेगा even if it is not paid. ठीक है, तो ये ड्यू बेसिस पर मिल जाता है। तो याद रखना म्यूनिसिपल टैक्सेस का रिडक्शन आपको पेड बेसिस पर मिलता है और इंटरेस्ट ऑन लोन का रिडक्शन आपको ड्यू बेसिस पर मिल जाता है। ठीक है, आओ देखो, तो ये हो गया penal interest is not allowed is deduction. What do you mean by penal interest? अगर आपने इंटरेस्ट नहीं पे किया और उसके ऊपर बैंक ने एक्स्ट्रा इंटरेस्ट लगा दिया तो वो जो एक्स्ट्रा इंटरेस्ट है क्या उसका भी आपको डिडक्शन मिलेगा? बिल्कुल भी नहीं। तो पीनल इंटरेस्ट का आपको डिडक्शन नहीं मिलेगा। Fresh loan for earlier loan, अगर मान लो आपने हाउस प्रॉपर्टी के purchase construction acquisition, purchase construction repair या रिपेयर या मेंटेनेंस के लिए, रिपेयर या रेनोवेशन के लिए आपने लोन लिया था और उस लोन को रीपे करने के लिए आप एक फ्रेश लोन लेते हो, तो उस फ्रेश लोन पर जो भी आप इंटरेस्ट पे करोगे उसका भी डिडक्शन आपको यहां पर मिल जाएगा। अगर आप लोन इंडिया के बाहर से लेते हो तो इंडिया के बाहर आप इंटरेस्ट पे करोगे, वहां पर आपको डिडक्शन तभी मिलेगा अगर आप उस इंटरेस्ट पर टीडीएस काटते हो। अगर आपने इंटरेस्ट पर टीडीएस नहीं काटा तो फिर आपको उसका डिडक्शन नहीं मिलेगा। लिमिट क्या होगी? तो let-out property में तो कोई लिमिट नहीं है, unlimited interest on interest on loan का डिडक्शन आपको मिल जाएगा। self-occupied प्रॉपर्टी में, self-occupied प्रॉपर्टी में डिफॉल्ट स्कीम में यानी न्यू स्कीम में कोई डिडक्शन अलाउड नहीं है, लेकिन ओल्ड स्कीम में डिडक्शन अलाउड है। ओल्ड स्कीम में दो केसेस में हम लोग बांटेंगे। दो केसेस में पहला केस क्या हो जाएगा कि आपने लोन लिया है ऑन और आफ्टर फर्स्ट अप्रैल 1999, लोन का पर्पस है परचेज या कंस्ट्रक्शन, और लोन लेने के पांच साल के अंदर अंदर कंस्ट्रक्शन आपका कंप्लीट हो चुका है। अगर ये तीनों कंडीशंस फुलफिल हो जाती हैं तब तो दो लाख रुपए का आपको डिडक्शन मिल जाएगा, अदरवाइज आपको थर्टी थाउजेंड रुपीज का डिडक्शन यहां पर मिलेगा। ठीक है, मैक्सिमम डिडक्शन जो आपको ऑप्शनल स्कीम में भी मिलता है वो दो लाख रुपए का ही होता है। मतलब क्या हुआ? मतलब अगर आपके पास दो या दो से ज्यादा properties हैं, सपोज आपके पास दो self-occupied properties हैं, दो से ज्यादा के बारे में अभी बा, अभी बात नहीं करते, आपके पास सपोज दो self-occupied properties हैं, एक self-occupied प्रॉपर्टी में तो ये वाला लोन है, ठीक है, कि आपने उसको परचेज कंस्ट्रक्शन परचेज या कंस्ट्रक्शन के लिए लिया था, फर्स्ट अप्रैल 1999 के बाद लिया था और लोन लेने के पांच साल के अंदर अंदर कंस्ट्रक्शन भी कंप्लीट हो गया था, तो उस हाउस प्रॉपर्टी के लिए मैक्सिमम लिमिट कितनी हो गई? दो लाख रुपए हो गई। सपोज आपके पास एक और self-occupied प्रॉपर्टी है जिसपे जिसके लिए आपने लोन लिया था only for repairs and renewals, तो यहां पर तो थर्टी थाउजेंड हो गया, तो दोनों का मिलाकर टू लाख थर्टी थाउजेंड नहीं हो जाएगा। ठीक है, so this is the point that you need to keep in mind कि दोनों का मिलाकर जो इंटरेस्ट ऑन लोन है वो दो लाख रुपए का ही आपको मिलेगा। ठीक है, self-occupied प्रॉपर्टी के केस में ओल्ड स्कीम में ही आपको डिडक्शन मिलता है in these two cases, new scheme में यानी डिफॉल्ट स्कीम में आपको कोई डिडक्शन नहीं मिलता है। बाकी कोई भी एक्सपेंसेस अगर आपके होते हैं, जैसे मान लो क्वेश्चन में दिया हुआ हो कि पैकिंग एक्सपेंसेस हुए, रिपेयर एक्सपेंसेस हुए, वो सॉरी पार्किंग एक्सपेंसेस हुए, पैकिंग नहीं, पार्किंग एक्सपेंसेस हुए, रिपेयर एक्सपेंसेस हुए वगैरह वगैरह, तो उसका आपको कोई डिडक्शन नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि सेक्शन 24 ए में 30% ऑफ नेट एनुअल वैल्यू आपको ऑलरेडी मिल जाता है। ठीक है, तो सरकार मान के चलती है कि वो 30% of the net annual value में आपके बाकी सारे खर्चे आ गए। अब यहां पर एक डाउट आता है कि सर मान लो हमारे खर्चे 30% से ज्यादा हो गए तो, तो फिर कोई फर्क नहीं पड़ता, उसका आपको डिडक्शन नहीं मिलेगा। ठीक है, एक क्वेश्चन नंबर थ्री है, इसको आप लोग कर लीजिएगा। क्वेश्चंस जो है वो आपको मेरी बुक से करने होंगे, ये जीएसटी की किताब है और ये income tax की किताब है। income tax और जीएसटी की बुक्स आ गई हैं। क्वेश्चंस आपको सारे करने हैं, ये मैं इस हर लेक्चर में बताऊंगा ही बताऊंगा कि क्वेश्चंस आपको बुक से सारे के सारे करने हैं। ये जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं ये मैं आपको सिर्फ इसलिए मार्क करवा रहा हूं जिससे एग्जाम के एक दिन पहले अगर आपने सिर्फ इन क्वेश्चंस को भी रिवाइज कर लिया तो आपके सारे के सारे कॉन्सेप्ट्स और हर टाइप का क्वेश्चन कवर हो जाएगा, राइट। तो जब अभी आप लोग मेरे साथ साथ यहां पर रिवीजन कर रहे हो तो you have to solve all the questions from the book. और मेरी बुक में आईसीएआई के स्टडी मटेरियल के आरटीपी, एमटीपी, पीवाईक्यूज, ये सारे के सारे क्वेश्चंस इंक्लूडेड है विद सॉल्यूशंस, ठीक है। बुक में विद सॉल्यूशंस है, text, concepts, tables, charts, summaries, questions सब कुछ इंक्लूडेड है। लेकिन आपको सारे के सारे क्वेश्चंस करने हैं, बट एग्जाम से एक दिन पहले के लिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की जो बात होती है उसके लिए मैंने आप लोगों को यहां पर नोट्स में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लिख कर दिए हुए हैं फ्रॉम द बुक, ठीक है। आओ <clears throat> बात करते हैं प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड इंटरेस्ट या प्री एक्विजिशन पीरियड इंटरेस्ट के बारे में। तो सपोज आपने लोन ले लिया, मकान को कंस्ट्रक्ट करवाना शुरू किया, दो तीन साल में मकान जाकर कंस्ट्रक्ट हुआ, ठीक है। तो जिस साल आपका मकान कंस्ट्रक्ट होगा उससे जस्ट पहले के जितने भी साल थे उन सालों को प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड माना जाएगा और उन इयर्स में आप जितना भी इंटरेस्ट दोगे लोन पर वो आपका प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड या प्री, प्री एक्विजिशन पीरियड का इंटरेस्ट हो जाएगा। क्या उस इंटरेस्ट का आपको रिडक्शन मिलता है? यस, आपको रिडक्शन मिलता है। पांच सालों में आपको उसका रिडक्शन मिलता है starting from the year in which the construction got completed. अब यहां पर ध्यान देने वाली बात क्या है कि सपोज प्रीवियस ईयर 23-24 में कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुआ, कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुआ सपोज आज की डेट को, आज की क्या तारीख है? आज की है 8 फरवरी 2024, ठीक है, आज की तारीख है 8 फरवरी 2024। तो प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड फिर भी 31 मार्च 2023 तक का ही माना जाएगा। मतलब प्रीवियस ईयर 23-24 will not be considered as a pre construction period year, ठीक है। और ऐसा भी नहीं होगा कि फर्स्ट अप्रैल 23 से लेकर 8 फरवरी 2024 तक का जितना भी इंटरेस्ट है प्रोपोर्शनेट करके उसको प्री कंस्ट्रक्शन में डालेंगे, ऐसा कुछ नहीं होगा, ठीक है। तो टिल थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च 2023 आपने जितना भी इंटरेस्ट पे किया है वो आपका प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड इंटरेस्ट होगा और ये पांच इक्वल एनुअल इंस्टॉलमेंट्स में आपको इसका रिडक्शन मिल जाता है। ये दोनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, इनको आप लोग देख लीजिएगा। आगे आते हैं हम लोग वैकेंसी के कॉन्सेप्ट पर। वैकेंसी का कॉन्सेप्ट ये कहता है कि अगर मान लो आपकी जो ग्रॉस एनुअल वैल्यू है वो आपके एक्सपेक्टेड रेंट से कम है बट फॉर जेन्युइन रीजंस, ठीक है। हम लोगों ने क्या बात की कि जो हमारा एक्चुअल रेंट है, जो हमारा एक्चुअल रेंट है और एक्सपेक्टेड रेंट, एक्चुअल रेंट और एक्सपेक्टेड रेंट में से जो भी ज्यादा होता है वही ग्रॉस एनुअल वैल्यू आती है, राइट। लेकिन अगर मेरा एक्चुअल रेंट एक्सपेक्टेड रेंट से कम है for genuine reasons, genuine reasons क्या हो सकते हैं? मेरा मकान खाली पड़ा हुआ था, मैंने किराएदार ढूंढने की बहुत कोशिश की लेकिन मेरे को कोई किराएदार मिला ही नहीं। तो अगर मैंने किराएदार ढूंढने की कोशिश की, मुझे किराएदार नहीं मिला, मेरा मकान खाली पड़ा हुआ था, तो मेरा एक्चुअल रेंट तो वाकई एक्सपेक्टेड से कम आएगा ना। आप एक्सपेक्टेड रेंट कैलकुलेट कर रहे हो पूरे बारह महीने का, एक्चुअल में मेरा जो मकान था वो तो सिर्फ आठ महीने के लिए ही किराए पर था, बाकी चार महीने के लिए तो वो खाली पड़ा था, मैं किराएदार ढूंढ ढूंढ के परेशान हो गया। तो ऐसे केस में एक्चुअल रेंट में Be less than the expected rent. तो ग्रॉस एनुअल वैल्यू के अगर हम फॉर्मूला से चलें तब तो एक्सपेक्टेड रेंट या actual rent whichever is higher के हिसाब से एक्सपेक्टेड रेंट आ जाएगा, बट क्या वो सही होगा असेसी के लिए? वो बिल्कुल भी सही नहीं होगा। तो सरकार कहती है कोई बात नहीं, अगर वैकेंसी के कारण तुम्हारा रेंट कम है एक्सपेक्टेड से तो फिर जो तुम्हारा एक्चुअल रेंट है उसी को ग्रॉस एनुअल वैल्यू मान लेंगे। लेकिन अगर, अगर वैकेंसी की वजह से, वैकेंसी वाला रेंट कंसिडर करने के बाद भी एक्सपेक्टेड रेंट से कम है तो जो एक्सपेक्टेड रेंट होगा वही तुम्हारी ग्रॉस एनुअल वैल्यू मानी जाएगी। ठीक है, तो अगर आपका एक्चुअल रेंट मतलब आठ महीने का रेंट, हमारे एग्जांपल में मैंने अभी आपको बताया कि सपोज आठ महीने के लिए मैंने किराए पर दिया, चार महीने के लिए किराए पर नहीं दिया, तो सरकार कहती है कि आप देखो आठ महीने का किराया प्लस ये चार महीने का किराया, मतलब बारह महीने का नोशनल रेंट हो गया एक तरह से। आठ महीने का तो एक्चुअल हो गया, चार महीने का नोशनल रेंट अगर किराए पर देते तो कितना किराया देते, ठीक है, तो कितने किराए पर देते। अगर ये मिलाकर आपका एक्सपेक्टेड के बराबर है या एक्सपेक्टेड से ज्यादा है, मतलब सरकार को पता चल जाएगा आपके मन में कोई चोरी नहीं है। और अगर आपके मन में कोई चोरी नहीं है तो ग्रॉस एनुअल वैल्यू क्या होगी, वही जितना आपको एक्चुअली मिला है, gross annual value will be the actual rent. लेकिन अगर आपका एक्चुअल किराया प्लस वैकेंसी वाला किराया मिलाकर भी एक्सपेक्टेड से कम है तो सरकार को पता चल जाएगा तुम तो फालतू में नाटक कर रहे हो कि वैकेंसी की वजह से कम है, असल में तो वैकेंसी की वजह से कम है ही नहीं, तुम जानबूझ के गलत दिखा रहे हो। तो जो भी एक्सपेक्टेड रेंट होगा वही आपकी ग्रॉस एनुअल वैल्यू हो जाएगी। ठीक है, आओ, कई बार ऐसा भी होता है कि मेरे पास सपोज ये तीन कमरे का मकान है, दो कमरों में मैं खुद रह रहा हूं और एक कमरा मैंने किराए पर दिया हुआ है। ऐसे केसेस को बोलते हैं partly let out property area wise. तो ऐसे में क्या होता है, पूरे मकान को सपोज इसी एग्जांपल में जो मैंने अभी आप लोगों को दिया कि तीन कमरों का मकान है, दो कमरों में मैं खुद रह रहा हूं, एक कमरा मैंने किराए पर दिया है, मतलब two thirds of the property is self occupied and one third of the property is let out. तो ऐसे में हम लोग पूरी की पूरी प्रॉपर्टी को टू थर्ड सेल्फ ऑक्यूपाइड और वन थर्ड let out मानकर करते हैं, और जो आपका एक्चुअल रेंट होता है वो तो एक ही कमरे का आएगा। लेकिन इस केस में क्या होता है कि म्यूनिसिपल वैल्यू तो पूरे मकान की होगी, तो आपको वन थर्ड ही लेनी होगी फॉर द कैलकुलेशन पर्पसेस, क्योंकि जो सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी वाली कैलकुलेशन आएगी उसमें तो आपकी नेट एनुअल वैल्यू ही नील आ जाएगी, लेकिन जो आपकी let out portion होगा, one third of the property वाला पोर्शन जो let out portion होगा, उसके लिए आपको income from house property को कैलकुलेट करना होगा। क्वेश्चन में जो आपको म्यूनिसिपल वैल्यू दी हुई होगी वो तो पूरे के पूरे मकान की दी हुई होगी, तो you will have to do it one by third, one third of the whatever value of municipal value is given in the question. ठीक है, सिमिलरली फेयर रेंट और स्टैंडर्ड रेंट भी पूरे पूरे मकान का दिया होगा, इसलिए आपको उसका one third of the fair rent, one third of the standard rent given in the question he consider करना होगा। मुझे एक बात बताओ, क्या एक्चुअल रेंट होगा, एक्चुअल रेंट का भी वन बाई थ्री करना पड़ेगा क्या? कोई मतलब ही नहीं है, क्योंकि जो भी आपका किराएदार है वो आपको किराया पूरे मकान का देगा या एक कमरे का देगा? एक ही कमरे का देगा। तो एक्चुअल रेंट तो वो आपको एक ही कमरे का देगा, तो क्वेश्चन में जो एक्चुअल रेंट दिया होगा आपको उसको वन थर्ड नहीं करना है। ठीक है, और वन थर्ड में सिर्फ एक एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूं, जितना भी पोर्शन let out है उस प्रोपोर्शन से आपको मल्टीप्लाई नहीं करना है। ठीक है, तो म्यूनिसिपल वैल्यू का आपको डिवाइड करना है, फेयर रेंट को करना है, स्टैंडर्ड रेंट को करना है, म्यूनिसिपल टैक्सेस को भी करना है, इंटरेस्ट ऑन लोन को भी करना है। इंटरेस्ट ऑन लोन आप पूरे पूरे मकान का निकालोगे और फिर आप देखोगे कि वन थर्ड और टू थर्ड्स करके टू थर्ड self-occupied का आ जाएगा, वन थर्ड आपका let-out का आ जाएगा, और फिर यहां पर इंटरेस्ट ऑन लोन पर लिमिट्स लग जाएंगी। मान लो इंटरेस्ट ऑन लोन चार लाख का आया, टोटल इंटरेस्ट ऑन लोन है सपोज फोर लाख रुपीज, ठीक है, एग्जांपल दे रहा हूं, टोटल इंटरेस्ट ऑन लोन है suppose four lakh rupees, two third is the self occupied property, ठीक है, तो मैंने कहा two into four lakh rupees divided by three कितना हो गया, two sixty six six sixty seven हो गया। लेकिन क्या self-occupied प्रॉपर्टी के लिए दो लाख से ज्यादा का रिडक्शन मैं ले सकता हूं? बिल्कुल भी नहीं। तो यहां पर self-occupied प्रॉपर्टी के केस में मेरा इंटरेस्ट ऑन लोन का रिडक्शन जो होगा वो रेस्ट्रिक्ट हो जाएगा टिल टू लाख रुपीज, ठीक है। अब let-out प्रॉपर्टी वाला देखता हूं, चार लाख का है इंटू वन बाई थ्री, ये कितना आता है one thirty three three thirty three. क्या let-out प्रॉपर्टी के ऊपर इंटरेस्ट ऑन लोन पर कोई भी पाबंदी है? बिल्कुल भी नहीं है, कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। तो one third of the let out property जो है उसके लिए वो one thirty three three thirty three का पूरा इंटरेस्ट ऑन लोन का रिडक्शन मिल जाएगा। self-occupied प्रॉपर्टी के केस में आपको उसका रिडक्शन रेस्ट्रिक्ट हो जाएगा टू लाख रुपीज तक। यहां self-occupied प्रॉपर्टी में याद रखना डिडक्शन आपको तभी मिलेगा अगर आप ओल्ड स्कीम के लिए ऑप्ट कर रहे हो, ठीक है। अगर डिफॉल्ट स्कीम में हो तो आपको let out let out portion पर कोई भी आ, वो नहीं मिलेगा, कोई इंटरेस्ट ऑन लोन का रिडक्शन नहीं मिलेगा, ठीक है। तो let-out प्रॉपर्टी पर कोई लिमिट नहीं है। self-occupied प्रॉपर्टी पर ऑप्शनल स्कीम के अंदर मैक्सिमम थर्टी थाउजेंड या टू लाख रुपीस और डिफॉल्ट स्कीम के अंदर आपका निल आ जाता है। ये दो क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं, इसको आप लोग ध्यान से देख लीजिएगा। फिर हम लोग बात करते हैं partly let out property time wise. Time wise का क्या मतलब है, ध्यान से सुनना, टाइम वाइज का क्या मतलब है और इसकी इक्विवेलेंसी मैं करवाऊंगा वैकेंसी के साथ, ठीक है। तो बहुत ध्यान से सुनना और उससे पहले वीडियो को लाइक कर दो फटाफट से, ठीक है। वीडियो को लाइक कर दो, अगर मजा आ रहा होगा तो वीडियो को लाइक कर दो, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना जरूर कि सेशन आपको कैसा लग रहा है, ठीक है। तो पार्टली let-out प्रॉपर्टी अगर टाइम वाइज के बारे में हम लोग यहां पर बात करें, इसका मतलब क्या है कि बारह महीने का जो साल है उसमें से लेट से आठ महीने में खुद रहा और चार महीने के लिए मैंने मकान को किराए पर दिया, ठीक है। आठ महीने में खुद रहा और चार महीने के लिए मैंने मकान को किराए पर दिया। ऐसे केस में सरकार कहती है कि हम मान लेंगे कि आपने पूरे साल के लिए मकान को किराए पर दिया है। ऐसे केस में सरकार कहती है हम मान लेंगे कि आपने पूरे साल के लिए मकान को किराए पर दिया हुआ है, तो पूरे साल के लिए प्रॉपर्टी को डीम्ड let-out माना जाएगा और उस हिसाब से कैलकुलेशन होगी। अब ध्यान से सुनना, जब आप ये दोनों क्वेश्चंस करोगे पंद्रह और सोलह, तो यहां पर एक कंफ्यूजन आएगा आप लोगों को कि सर ये वैकेंसी भी तो है। वैकेंसी नहीं होगी। क्वेश्चन में अगर लिखा है कि किराएदार चार महीने बाद छोड़कर भाग गया और जो असेसी है उसने खुद प्रॉपर्टी को ऑक्यूपाई कर लिया, तो this is not the case of vacancy. Vacancy का केस क्या होता है कि चार महीने बाद किराएदार छोड़कर भाग गया और उसके बाद आठ महीने मकान खाली पड़ा रहा, that is the vacancy case. लेकिन अगर चार महीने बाद किराएदार छोड़कर भाग गया और आठ महीने के लिए मैंने मकान को ऑक्यूपाई कर लिया तो वैकेंसी थोड़ी हुई, ये पार्टली let-out प्रॉपर्टी हो गई कि कुछ समय के लिए मैं था, कुछ समय के लिए कोई और था। तो इस केस में माने जाएगा कि पूरे के पूरे साल के लिए प्रॉपर्टी let-out थी और उस हिसाब से आपकी कैलकुलेशंस होंगी, ठीक है।
अगर असेसी के पास दो से ज्यादा self-occupied properties होती हैं तो अगर असेसी के पास दो से ज्यादा self-occupied properties होती हैं तो फिर सरकार कहती है कि किन्हीं भी दो self-occupied properties को आप मान लो कि वो self-occupied प्रॉपर्टी है, लेकिन दो के ऊपर अगर कोई भी self-occupied प्रॉपर्टी है तो हम उसको डीम्ड let out मान लेंगे और अकॉर्डिंगली आपकी कैलकुलेशंस निकालकर इनकम आपके ऊपर टैक्सेबल कर देंगे। अब ऐसे केस में जो भी क्वेश्चन आता है, एक ही क्वेश्चन है वैसे तो, क्वेश्चन नंबर 17 बहुत प्यारा क्वेश्चन है, पूरी चीजें आप लोगों को बहुत कायदे से समझ में आ जाएंगी because this is a question that has been solved by the old scheme as well as the new scheme. ठीक है, तो अच्छा डिफरेंस क्या हो जाएगा कि self-occupied वाले पोर्शन में वाला, self-occupied वाले पोर्शन वाली चीज हो जाएगी। self-occupied पोर्शन में ओल्ड स्कीम में तो इंटरेस्ट ऑन लोन का रिडक्शन मिलेगा, न्यू स्कीम में इंटरेस्ट ऑन लोन का रिडक्शन नहीं मिलेगा। ठीक है, तो this is a very good question, आपको डेफिनेटली इसकी बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करनी चाहिए and one day before exam तो डेफिनेटली इसको देखना ही देखना चाहिए। अच्छा, मैं इसको सॉल्व करने का तरीका बता देता हूं। The best way to solve such a question is, suppose आपके पास तीन हाउस प्रॉपर्टीज हैं, ठीक है, तो आप सबसे पहले तीनों को डीम्ड let out मानकर उनकी इनकम कैलकुलेट कर लो। सबसे पहले तीनों को डीम्ड let out मानकर उनकी इनकम कैलकुलेट कर लो। अब डीम्ड let out मान के तीनों की इनकम, इनकम कैलकुलेट हो चुकी है। Now you make cases. Case number 1 would be कि H1 और H2 self-occupied है और H3 आपका एलओपी है। अब इस केस के बेसिस पर देखो, अब आपने मान लिया H1 और H2 self-occupied है, तो इस केस में ऊपर वाले सारे कैलकुलेशंस, अ, नलिफाई हो जाएंगे और आपकी नेट एनुअल वैल्यू आ जाएगी निल। 24A का कोई रिडक्शन नहीं मिलेगा और 24B का रिडक्शन ओल्ड स्कीम में मिलेगा, न्यू स्कीम में नहीं मिलेगा। ठीक है, तो इस तरह से आप देखोगे कि H1 और H2 को self-occupied माना, H3 deemed let out property, उसकी इनकम आप ऑलरेडी कैलकुलेट कर चुके हो, तीनों का टोटल कर लो। केस नंबर टू, केस नंबर 2 देखो कि आप H1 और H3 को self-occupied मान लो। जब आप H1 और H3 को self-occupied मानोगे तो अब यहां पर इनकी नेट एनुअल वैल्यू निल हो जाएगी, 24A का कोई रिडक्शन नहीं मिलेगा, 24B में आपको रिडक्शन मिलेगा depending on whether you are opting for an old scheme और न्यू स्कीम। ठीक है, और फिर, अ, जो आपका H2 है ये आपकी डीम्ड let out प्रॉपर्टी मान ली जाएगी और डीम्ड let out प्रॉपर्टी की इनकम आपके पास आएगी, इनका टोटल कर लो। और फिर आपका ये तीसरा केस आ जाएगा H2 और H3 self-occupied और H1 let out property. इन तीनों केसेस में से जिस केस में भी आपकी टोटल इनकम सबसे कम आएगी वही ऑप्शन आपके लिए, आपके असेसी के लिए फेवरेबल होगा। ठीक है, नेक्स्ट कॉन्सेप्ट हमारे पास आता है को ओनरशिप का। तो को ओनरशिप के केसेस में क्या होता है, जैसे ये वाला मकान है जिसमें मैं यहां पर बैठ के आप लोगों की क्लासेस लेता हूं, तो इस मकान में दो को ओनर्स हैं, एक मैं हूं और एक मेरी मम्मी है। ठीक है, तो जब हम लोग इस मकान की, अ, वो निकालते हैं, income from house property निकालते हैं, वैसे तो self-occupied है तो उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मान लो ये रेंटेड होता, मान लो ये रेंटेड होता तो पहले हम ये मानते ही नहीं कि मल्टीपल को ओनर्स हैं, पहले हम ये मानते ही नहीं कि मल्टीपल ओनर्स हैं, पहले हम इसको एक ही ओनर को मान के इसकी, अ, वो निकालते, इसकी income from house property निकालते और उसके बाद based on the ownership share हम लोग इस इनकम को बाइफरकेट कर देते हैं। जैसे मेरी मम्मी और मेरा यहां पर 50-50 शेयर है तो income from house property आएगी, 50% मम्मी के, अ, मम्मी के हैंड्स में टैक्सेबल हो जाएगी और 50% मेरे हैंड्स में टैक्सेबल हो जाएगी।
यहां बेनिफिट पता है क्या होता है? यहां बेनिफिट ये होता है कि वैसे तो self-occupied प्रॉपर्टी के केस में सिर्फ 2 लाख रुपए तक का इंटरेस्ट ऑन लोन का डिडक्शन अलाउड है अंडर ओल्ड स्कीम, लेकिन अगर को ओनरशिप में हम लोग आ जाते हैं तो 2 लाख रुपए तक का डिडक्शन मम्मी को अलाउ हो जाता है और 2 लाख रुपए तक का डिडक्शन मुझे अलाउ हो जाता है। ठीक है, तो इंटरेस्ट ऑन लोन जो है यहां पर जितने भी को ओनर्स हैं उन को ओनर्स का every co owner will be allowed a deduction of 2 lakh rupees और 30,000 रुपीज, व्हिचएवर इज, uh, मतलब whichever is the case, as the case में भी। ठीक है, तो these two questions are very good questions, questions, uh, questions 20 and 21. Obviously मैं फिर से बोल रहा हूं आपको सारे के सारे क्वेश्चंस करने हैं। These are just a few important questions जो मैंने आप लोगों को यहां पर किए हैं, जो आप लोग, uh, मतलब स्किप कर ही नहीं सकते, किसी भी हालत में आपको स्किप नहीं करना चाहिए। ठीक है, फिर बात करते हैं एरियर्स ऑफ रेंट के बारे में। तो एरियर्स ऑफ रेंट का मतलब क्या होता है कि मेरे पास कोई हाउस प्रॉपर्टी थी, उसका किराया पिछले किसी साल का, किसी पिछले, किसी तो प्रीवियस ईयर का, अ, जो रेंट था वो डिस्प्यूटेड था और मुझे इस साल आकर उसका रेंट मिल गया है। अगर इस साल मुझे उसका रेंट मिल गया है तो वो मेरे हाथ में income from house property में टैक्सेबल हो जाएगा, irrespective of the fact whether I am still the owner of that house property और नॉट। अच्छा, इस रेंट को रिकवर करने के लिए मैंने कोई भी लीगल प्रोसीडिंग्स की होंगी, उसका मुझे कोई डिडक्शन नहीं मिलेगा, लेकिन हाँ 30% of whatever I have received उसका डिडक्शन मुझे मिल जाएगा। तो स्टैंडर्ड डिडक्शन 30% का मुझे यहां पर मिल जाएगा। ठीक है, this is the important question. Composite rent के बारे में अगर हम लोग बात करें, कॉम्पोजिट रेंट का मतलब होता है जब आप हाउस प्रॉपर्टी के साथ साथ उसके फर्नीचर, फिक्सचर्स और भी, अ, बहुत सारी चीजें साथ में मिलाकर देते हो। ठीक है, तो अगर आपका अग्रीमेंट सेपरेबल है, अगर आपका अग्रीमेंट सेपरेबल है तो हाउस प्रॉपर्टी से मिलने वाला जो रेंट है वो तो income from house property में टैक्सेबल होगा, और बाकी एसेट से मिलने वाला जो रेंट है वो या तो पीजीबीपी में या तो आईएफओएस में टैक्सेबल होगा एज द केस में भी। अगर आपका बिजनेस ही है कि आप, अ, हाउस प्रॉपर्टीज को रेंट पर देते रहते हो तब वो पीजीबीपी में टैक्सेबल हो जाएगा। बाई चांस अगर आपका बिजनेस नहीं है कि ठीक है यार मैं रिटायर्ड हूं, मेरे, मेरा कोई खास बिजनेस वगैरह है नहीं, एक मकान खाली पड़ा हुआ था मैंने उसको रेंट पर दे दिया, ठीक है, और अग्रीमेंट मैंने सेपरेबल नहीं बनाया, तो ऐसे केस में जो भी रेंट आएगा वो आईएफओएस में टैक्सेबल हो जाएगा। अगर मान लो अग्रीमेंट सेपरेबल नहीं है तो पूरा का पूरा रेंट पीजीबीपी या आईएफओएस में टैक्सेबल होगा एज द केस में भी। ठीक है, एज द केस में भी। अच्छा, अगर let out of the property is not possible without other assets, ठीक है, अगर प्रॉपर्टी का let out पॉसिबल ही नहीं है बिना किसी एसेट के, तो ये पूरा का पूरा जो रेंट है वो या तो पीजीबीपी में या तो आईएफओएस में टैक्सेबल हो जाएगा, अ, चाहे अग्रीमेंट आपका सेपरेबल हो चाहे ना हो। ठीक है, बात करते हैं अगर किसी बिल्डर के पास कोई हाउस प्रॉपर्टी पड़ी हुई है, ठीक है, बिल्डर्स क्या करते हैं, वो मकान बना बनाकर बेचते हैं, ठीक है, कई बार उनके मकान नहीं बिक पाते तो उसको किराए पर भी दे देते हैं। तो अगर कोई बिल्डर है जिसके पास कोई मकान स्टॉक इन ट्रेड में पड़ा हुआ है, जिसके पास कोई मकान स्टॉक इन ट्रेड में पड़ा हुआ है, तो अगर उस मकान को बेचकर वो पैसा कमा रहा है तब तो वो पीजीबीपी हेड में टैक्सेबल हो जाएगा, लेकिन अगर उस मकान को वो किराए पर दे रहा है तो फिर जो भी किराया आएगा वो income from house property में टैक्सेबल हो जाएगा।
एक और चीज यहाँ पर बात आई थी कि अगर आपने हाउस प्रॉपर्टी बना ली, ठीक है, और जिस साल आपने उसका कंस्ट्रक्शन कंप्लीट किया उसके दो साल तक, जिस साल आपने कंस्ट्रक्शन कंप्लीट किया, सपोज प्रीवियस ईयर बाईस तेईस में, यहां पर जो एग्जांपल है वही ये कर लेता हूं कि हाउस प्रॉपर्टी का कंस्ट्रक्शन सोलह जुलाई दो हज़ार बाईस को कंप्लीट हुआ, ठीक है, तो बाईस तेईस में कंप्लीट हो गया। अब तेईस चौबीस और चौबीस पच्चीस तक उसका कुछ नहीं किया जाएगा, लेकिन फर्स्ट, लेकिन पच्चीस छब्बीस से उसको डीम्ड let out मान लिया जाएगा और उसकी income from house property calculate करके, अ, बिल्डर के हाथ में टैक्सेबल कर दी जाएगी। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट हमारे पास आता है, लास्ट कॉन्सेप्ट आता है income from house property का, and this is the concept of deemed ownership section twenty seven, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट में इसमें कई बार कई सारे केसेस ऐसे लिस्टेड हैं कि जहां पर ओनर एक्चुअली अगर देखा जाए तो कोई और हो जाता है, लेकिन आप ही को ओनर मान लिया जाता है, ठीक है। तो लोग इसको यूज करके टैक्स इवेड करने की कोशिश करते थे, तो टैक्स इवेजन को बचाने के लिए, टैक्स इवेजन को रोकने के लिए सेक्शन सत्ताईस लॉ में इंट्रोड्यूस किया गया था, राइट। तो ट्रांसफर टू स्पाउस, मान लो मैं अपनी वाइफ को, मान लो मैं अपनी वाइफ को, या चलो अपना एग्जांपल नहीं लेता, मान लो कोई बंदा अपनी वाइफ को मकान ट्रांसफर कर देता है बिना पैसा लिए, ठीक है, बिना पैसा लिए, राइट, बस कह रहे हैं अरे मैं बहुत प्यार करता हूं इसको, मैंने मकान गिफ्ट दे दिया, तो डीम्ड ओनर वही बंदा माना जाएगा, वाइफ डीम्ड ओनर नहीं मानी जाएगी। लेकिन अगर मान लो इन दोनों का डिवोर्स वगैरह हो जाता है और फिर ये आदमी ट्रांसफर करता है उसको मकान बिना किसी पैसे वैसे को लिए, तो फिर डीम्ड, तो फिर ये जो बंदा है वो डीम्ड ओनर नहीं माना जाएगा, बीवी के हाथ में ही इनकम इसकी टैक्सेबल होगी। अगर माइनर चाइल्ड को दिया जाए, अगर माइनर चाइल्ड को दिया जाए, मतलब अट्ठारह साल की, अट्ठारह साल से कम उम्र के बच्चे को मैं अगर सपोज अपना मकान, अ, किराए पर दे देता हूं तो मैं ही डीम्ड ओनर माना जाऊंगा, ठीक है। लेकिन अगर मान लो माइनर मैरिड डॉटर को दिया जाए तो फिर वही डीम्ड ओनर मानी जाएगी, वही ओनर मानी जाएगी और इनकम जो भी आएगी उसी के हाथ में टैक्सेबल होगी। अगर मेरे पास कोई इम्पार्टेबल एस्टेट है, अगर मेरे पास कोई इम्पार्टेबल एस्टेट है, इम्पार्टेबल एस्टेट मतलब कोई ऐसी एस्टेट जो लीगली डिविजिबल नहीं है, तो जो भी उसका मेन ओनर होगा, मेन होल्डर होगा, उसी को डीम्ड ओनर माना जाएगा। अगर कोऑपरेटिव सोसाइटी का कोई मेंबर है, अगर कोई कोऑपरेटिव सोसाइटी का मेंबर है, जैसे हाउसिंग सोसाइटीज होती हैं, तो उसमें हर, अ, बंदे को जो भी, अ, फ्लैट्स होते हैं, अ, अ, सपोज मेरा जैसे मकान है बीच है, सो, अ, मेरा वो मकान है वहां पर नोएडा में एक, अ, सोसाइटी है एक्सप्रेस ग्रीन बिल्डिंग्स, वहां पर मेरे पास एक फ्लैट है, ठीक है, वहां पर मेरे पास एक फ्लैट है, तो now I will be the deemed owner of that share, that portion, उस पोर्शन के लिए मैं ही डीम्ड ओनर हूंगा। मैं ये नहीं बोलूंगा कि नहीं नहीं वो ब-, ब-, जो, जो वो वाला फ्लैट है वो तो एक्सप्रेस ग्रीन्स का, अ, वो है, ठीक है, मतलब कायदे से तो वो जो फ्लैट है वो एक्सप्रेस ग्रीन्स का है, लेकिन अब उस फ्लैट में मेरी ओनरशिप है ना, तो फिर इसके लिए डीम्ड ओनर मैं ही माना जाऊंगा। बहुत ही कॉमन सेंस वाली चीज है ये। Next, possession in part performance of a contract. Part performance of a contract का क्या मतलब, अ, क्या मतलब हुआ कि सपोज आपने मेरे से कॉन्ट्रैक्ट किया कि सर आपका नोएडा वाले मकान पे आप जाकर रहोगे, ठीक है, तो आपने आकर मुझसे कहा कि सर आप अपना नोएडा वाला मकान मेरे को दे दो और मैं जाकर वहां पर रहने लग जाऊंगा। मैंने कहा ठीक है, मैंने आपको प्राइस बता दिया दो तीन करोड़ रुपए का जो भी है। तो आपने कहा हाँ हाँ सर दो तीन करोड़ रुपए तो मेरे लिए कोई बड़ी बात है नहीं। मैंने कहा अरे वाह क्या बड़ी बात है, मतलब सीए बनने के बाद ऐसा हो जाता है कि दो तीन करोड़ रुपए आपके लिए बड़ी बात है ही नहीं। तो आपने मुझसे कहा कि हाँ हाँ सर दो तीन करोड़ रुपए कोई बड़ी बात नहीं है और मैं आपको पैसे बाद में दे दूंगा, अभी मैं जाकर रहने लग जाता हूं। मैंने कहा ठीक है रहने लग जाओ। मैंने भी ट्रस्ट के बेसिस पे आपसे कहा कि आप रहने लग जाओ। अब आपने उस मकान को किराए पर दे दिया। जब किराया आया और income tax वाले ने आपसे कहा कि आप भैया आप, आपकी जो किराए की इनकम हो रही है income from house property उस पर आप टैक्स दो, तो आपने कहा नहीं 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 इस मकान का ओनर मैं थोड़ी हूं, इस मकान के ओनर तो निशांत सर है। अब income tax वाले मेरे पास आ गए तो मैं कहूंगा कहां भैया तुमने अभी पैसा नहीं दिया है। तो वो वही ये वही वाली बात हो रही है कि part performance of a contract, part performance of a contract क्या हुआ कि मैंने तुमसे कहा तुम मकान में रहने लग जाओ, तुमने मुझसे कहा पैसा बाद में दे दोगे, तो कॉन्ट्रैक्ट पूरा नहीं हुआ लेकिन पार्ट परफॉर्मेंस हो गई, तुमने रहना शुरू कर दिया, इवन दो तुमने मुझे पैसा नहीं दिया फिर भी तुम ही डीम्ड ओनर माने जाओगे। And the last one is अगर आप कोई मकान अक्वायर करते हो लीज पर, लेकिन ये जो लीज है ये लॉन्ग टर्म की लीज है, लॉन्ग टर्म की लीज का मतलब बारह साल या उससे ज्यादा की लीज है, तो आप ही डीम्ड ओनर माने जाओगे। ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, काफी कॉम्प्रिहेंसिव टाइप के क्वेश्चंस हैं, इनको आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा। इकतीस मिनट चौबीस सेकंड हो चुके हैं और हमारा पूरा का पूरा income from house property यहां पर रिवाइज हो चुका है। ठीक है, I am sure आप लोगों को ये सेशन जरूर हेल्पफुल लगा होगा और सबके साथ इसको शेयर कर देना, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना आप लोगों को सेशन कैसा लगा। Please solve all the questions from the book. ठीक है, मैं ये जानबूझकर ऑल्टरनेट डे सेशंस ले ही इसलिए रहा हूं जिससे आप लोग यहां पर आओ, सेशंस देखो, आधे पौने घंटे का, एक घंटे का जितना का भी सेशन होता है, सारे के सारे कॉन्सेप्ट्स आप रिकॉल कर लो और साथ ही साथ उसके बाद अगले अगले सेशन से पहले पहले उसके सारे के सारे क्वेश्चंस कर डालो किताब से। ठीक है, तो it's time that you need to buck up, it's time you need to pump yourself up, push yourself up and push yourself to greater heights. ठीक है, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, and I will see you guys day after tomorrow with the revision of PGBP. Thank you, take care, bye bye.